Salman Khan की Tiger 3 का क्या है 30 साल पुराना Diwali कनेक्शन? क्यों Salman Khan ब्लॉकबस्टर को लेकर 10 साल पहले श्योर हो गए थे? इस वीडियो में आपको बताएंगे ऐसी ही डिटेल। Salman Khan की Tiger 3 का लक कनेक्शन प्रेम रतन धन पायो फिल्म से जुड़ा है। 2015 में Salman Khan की मूवी Diwali के मौके पर रिलीज हुई और फिर ऐसा छप्पर फाड़ा कि सब Salman के गुण गाने लगे। Salman की इस मूवी ने पूरी दुनिया में 388 करोड़ की कमाई की थी, जिसमें से इंडिया में ही 200 करोड़ से ज्यादा का कलेक्शन किया था। Salman को उम्मीद था कि जिस तरह की स्टोरी उन्होंने बनाई है वो Diwali पर पटाखे नहीं बल्कि बम फोड़ेगी और हुआ भी यही। इसी को देखते हुए Salman और Tiger 3 को Diwali पर प्लान किया गया। Salman Diwali पर कम फिल्में लेकर आए, लेकिन उनका ये प्रयोग 80% सफल साबित हुआ है। इस बात की गारंटी जाने मन से मिल गई थी। Salman Khan और अक्षय कुमार के लव ट्रायंगल वाली जाने मन Tiger 3 की तरह Diwali से एक दिन पहले सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। इसमें उनके अपोजिट प्रीति जिंटा थी। इस मूवी को थिएटर में ठीक-ठाक रिस्पॉन्स मिला। बॉक्स ऑफिस पर इसने 25 करोड़ और वर्ल्ड वाइड 45 करोड़ का बिजनेस किया था। हम साथ साथ हैं ऐसी मूवी है जो Salman के Diwali वाले कलेक्शन में बेहतरीन मानी जाती है। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर उस समय में 39 करोड़ इंडिया में और साढ़े उनहत्तर करोड़ की वर्ल्ड वाइड कमाई की थी। ये मूवी Salman की राजश्री बैनर ने बनाई थी, यानी प्रेम रतन धन पायो के बाद Diwali पर Salman की राजश्री प्रोडक्शन की दूसरी फिल्म थी। इस फैमिली ड्रामा मूवी को खूब पसंद किया गया था। Salman की Diwali पर पहली मूवी आई थी अंदाज अपना अपना। तब Salman ने इसमें आमिर खान के साथ काम किया था। ये फिल्म ऐसी है जिसे लेकर बहुत ज्यादा मार्केट में हाइप था। हालांकि Diwali पर रिलीज हुई इस फिल्म ने वो कलेक्शन नहीं किया जिसकी उम्मीद थी। तब टोटल 5 करोड़ 30 लाख रुपए ही इसने कलेक्ट किए थे और इसे डिजास्टर माना गया था। Salman की एक बार Diwali बहुत काली हुई थी और इसे उनके Diwali वाले एक्सपीरियंस में अब तक सबसे खराब माना जाता है। ये फिल्म है मैं और मिसेस खन्ना। Salman और करीना कपूर की फिल्म मैं और मिसेस खन्ना Diwali के खास मौके पर ही रिलीज हुई थी। प्रेम सोनी के डायरेक्शन में बनी मूवी फुसकी बम की तरह ही बॉक्स ऑफिस पर फुस हो गई। मैं और मिसेस खन्ना ने इंडिया में लाइफटाइम बिजनेस 7.5 करोड़ से कम किया और वर्ल्ड वाइड आंकड़ा 14 करोड़ के आसपास ही पहुंचा था। दोस्तों, आपके हिसाब से क्या Tiger 3 को इन सभी फिल्मों से जोड़ना ठीक है और उनके Diwali पर Tiger 3 के रिलीज करने के फैसले को कैसे देखते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें।